Law will take its own course बड़ी पुरानी कहावत है लेकिन इस कहावत पर अब सवाल उठटने लग गए हैं खासकर कि विपक्ष के तरफ से विपक्ष आरोप लगाता है कि भारती जन्ता पार्टी की केंद्र की जो सरकार है वो सरकारी एजेंसियों EDCBI का दुरुपयोग करती है अपने विरोधियों को दबाने के लिए और ऐसे वक्त में जब अर्विन केद्रिवाल, हेमन सोरेन सरी के नेता जेल में हैं तो ये सवाल विपक्ष के तरफ से और मुखर हो गए है कानून अपना काम करता है और सवाल ये पूछा जा रहा है कि क्या राजनीती से पूछ कर ये काम करता है कि कौन सा काम करना चाहिए क्या सही है क्या गलत है ये सवाल इसलिए उठ रहे है क्योंकि विपक्ष के आरोप एक तरफ है और उन नेताओं की फेरिस एक तरफ है जो बीजेपी में चले गए जो पहले विपक्ष में थे तो उन पर कारवाईया चल रही थी उन पर जाचे बैटी हुई थी और जब वो बीजेपी के साथ चले ग बीजेपी में शामिल हुए है दस कॉंग्रेस से चार चार एंसीपी और शिवसेना से तीन टीमसी दो टीडीपी और एक एक समाजवादी पार्टी और बायसार से इन पचीस में से तीन नेताओं पर चल रही एडी और सीबियाई के के केसे क्लोज कर दिये गए हैं 20 नेताओ पर चल रही कारवाई जो है केस में जो कारवाई चल लिए वो ठंडे बस्ते में डाल दी गई है महस दो ही नेता ऐसे हैं जिन पर बीजेपी में शामिल होने के बाद भी कारवाई जाच इजेंसियों की तरफ से उस तरीके की नर्मी नहीं बरती गए इसमें पहला नाम है प किरदारों के बारे में बताते हैं जिनको लेकर के पूरी रिपोर्ट चपी और कहा गया कि इनको बीजेपी की तरफ आने के बाद सहुलियत मिली और ये कहा गया कि वाशिंग मशीन में आने के बाद क्या आरोप लगाया गया कि वाशिंग मशीन में आने के बाद क्या सारे दाग भूल जाते हैं, क्या भाजपा के पास वाकई कोई ऐसी वॉशिंग मशीन है, पहली बात जो चाचा से बगावत करके आए और पार्टी में ही दोपाल कर दिया, उनका उनकी कर लेते हैं, अजीत पवार, महराश्च के डिप्टी सियम, अगस 2019 में अजीत पवार के खिला क्लोस कर दिया, ED ने क्लोसर रिपोर्ट को चैलेंज किया, अप्रेल 2022 में ED ने चारशीट दाखिल की चारशीट में पवार का नाम नहीं था, मामला यहीं पर नहीं थमा, जून 2022 में शिवशेना दो बुटों में बढ़ गई, एक और उद्धो ठाकरे, दूसरी तरफ एक ना जुलाई का आया, महाराष्ट में राजनीती गुठा पताग, और बढ़ी, खबर आई कि अजित पवार एकना शिंदे गुट में शामिल हो गए है, उनकी सरकार में शामिल हो गए, माफ कीजेगा, इसी के साथ महाराष्ट को अपना नया डिप्टी सियम, एक और डिप्टी इंदरी एविएशन, इंदरी नागरिक उड्डेयन मंत्री थे, तब उन पर आरोप लगा था कि Air India द्वारा खरीदे गए 111 जहाजों की खरीद, और Air Indian Airlines के मर्जर के वक्त ब्रस्टा चार के आरोप लगा, आरोप लगा कि पटेल इस डील के जरिए विदेशी कंपनी को फा मई 2017, CBI ने वायार धर्श की, मई 2019 में ED ने पटेल का नाम चार्शीट में शामिल किया, जुन 2023 में पटेल ने BJP का दामन थामा और NDA का दामन थामा आजीत पवार गुट में शामिल होकर के BJP की तरफ चले गे, मार्ज 2024 में CBI ने केस में एक लोजर रिपोर्ट लगा दी, अगला नाम असंत मुख्यमंत्री हमनता विशु सर्मा का है, शार्दा चित्पन गोटाले मामले में मुख्य आरोपी सुधीप्त सेन से कथित वित्ती लेंदेन का आरोप था, अगस्त 2014 में CBI ने शर्मा के घर पर रेट की, नवंबर 2014 में नम्दी पूश्ताश हुई, अग केस चल रहा है, लेकिन इतने सालों में कोई कारवाई नहीं गोई, अगला नाम है पूरो टीमसी और वरतमान बीजेपी नेता शुवेंदू अधिकारी का, 2014 के नर्मदा इस्टिंग ऑपरेशन केस में इनका भी नाम आया था, साथ में 11 टीमसी नेताओं का नाम आया था, 2016 क अपरेल 2017 में CBI ने फाया रजिस्टर की और उसके बाद केस चलता रहा, धीरे धीरे अपने गती से, बाद में सुवेंदू बीजेपी में आगे, बीजेपी के बड़े नकत दावर नेता में अब गिंती होती है और केस ठंडे बस्ति में है, अगला नाम महराश्च के पूर कोटाला के नाम से कथित तोर पर जानते हैं, एडी ने CBI के FIR पर मने लॉंगी के जाश्च शुरू की, चौहार से पूश्टाज भी हुई, पदान मंत्री जम नांदेड गए उस वक्त तो हमला भी किया, कि शहीदों के परिवार का घर खाने वाले लोग कौन है, आप सब जानते हैं, नाम भने नहीं लिया था, 2011 में CBI ने केस रिजिटर किया, जुलाई 2012 में CBI 146 में चौहार का नांद लाया, जनवरी 2018 में सुप्रिम गोट ने कारवाई पर रोक लगाई, फरवरी 2024 में चौहार बीजेपी में शामिन हो गए, ट्राय लगी पेंडिंग है, इस ल नाम है, हमने आपको निताओं के दल बदलने और जाहां चीजनिसियों के बदले तेवरों के बारे में बताया, इंडियन एक्स्प्रेस की रिपोर्ट के हवाले से, हम ये नहीं कह रहे हैं कि कौन सही है, कौन गलत, बस हम आपको टाइमीन बता रहे हैं, अब आगे फैसला खुद कर सकते हैं, आप शुतंत रहें, आप देश के जिम्मेदार नागरिक है, इस खबर पर आपके क्या रहा है, कमेंट करके ज़रूर बताइए, नवस्ते मेरा नाम अभीनो पांडे है, आपके लिए खबर लिखी थे मारे साथ में दाज़ते हैं, शुक्रिया